Welcome friends, कैसे हैं आप सब लोग। तो मैं आशा करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम जान लेते हैं एक ऐसी Cream के बारे में जो आपने बहुत ज़्यादा देखी भी होगी और बहुत ज़्यादा चर्चित एंड बहुत ज़्यादा फेमस भी है, जो लगभग लगभग हर घर में यूज़ की जाने वाली Cream है। जी हाँ, वो है दोस्तों ये Pandarm++ Cream. दोस्तों Pandarm++ Cream इसको किस प्रॉब्लम में यूज़ किया जाता है एंड इसके क्या यूज़ करने का सही तरीका रहता है, इसकी क्या डोज रहती है, यानी कि इसका अप्लाई करने का सही तरीका और इसके क्या Side effects हो सकते हैं और इसको किस प्रॉब्लम में यूज़ किया जाता है। तो मैं आज आपको इस पूरी वीडियो में इसकी पूरी डिटेल से समझाने वाला हूं। दोस्तों इसकी पूरी फुल डिटेल देने वाला हूं। तो दोस्तों आप मेरी पूरी वीडियो में बने रहिएगा एंड तक। और दोस्तों अगर मेरे चैनल में न जुड़े हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बाकी नीचे जो बेल आइकन उसको भी प्रेस करिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके अंदर के कॉम्बिनेशन के बारे में कि दोस्तों कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर पाए गए हैं। अगर इंग्रेडिएंट्स के यानी कि इसके अंदर के इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए जो इसके अंदर सारे सॉल्ट मिल करके बनी है Cream, लेकिन वो जो सबसे पहले इसके अंदर है clobetasol and propionate neomycin sulphate and miconazole nitrate cream है ये दोस्तों। तो इसके अंदर जो पाए गए तीन से चार इंग्रेडिएंट्स है जो कि दोस्तों क्लोबेटासोल, नियोमाइसिन एंड मिकोमिनाजोल। दोस्तों तीन इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स है। macleods ब्रांड द्वारा बनाया गया है, जो इसका ब्रांड है वो भी काफ़ी ज़्यादा चर्चित है, इसलिए ये आपको हर किसी एक मेडिकल स्टोर पर आपको अवेलेबल हो जाएगा। बाकी एमआरपी की अगर बात की जाए तो इसकी वन सेवनटीन रुपीज़ इसकी एमआरपी एक सौ सत्रह रुपये, बाकी पंद्रह ग्राम का इसका पैकिंग है। तो ये क्या है दोस्तों, इसकी सारी डिटेल रहती है। अब बात की जाए Pandarm++ Cream के Uses के बारे में, तो ये दोस्तों Pandarm Plus जो Cream है एक anti steroid and anti allergic and antibiotic के रूप में इसका यूज़ किया जाता है, जो एक स्किन Cream है जो हमारे फेस में या हमारे शरीर में कहीं पर भी दाद हो रहे हैं या फिर खुजली हो रही है या फिर छोटे छोटे चटक्के लग रहे हैं या फिर फेस में पिंपल निकल रहे हैं, फेस में डार्क सर्कल हो रहे हैं या फिर फेस हमारा डल हो गया है, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। बाकी कहीं पर भी सोराइसिस की प्रॉब्लम्स होती है, रिंग बर्म होते हैं या फिर ड्राई ईचिंग होती है या कहीं पर भी होने वाले किसी भी तरीके का एलर्जी रिएक्शन, उसमें भी दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है। अब बात की जाए इसका ये सारे काम रहते हैं। अब बात की जाए इसके आ, काम यानी कि यूज़ करने का जो तरीका रहता है, इस Cream का जो यूज़ किया जाता है हर किसी पार्ट्स के ऊपर हमारे बॉडी में लगाने का अलग अलग तरीके से तरीका रहता है, जो अलग अलग समय अनुसार उसको यूज़ किया जाता है। अगर फेस के लगाने के यूज़ करने की बात की जाए तो क्या है इसको दोस्तों सुबह शाम या सिर्फ रात के वक्त में ही फेस वॉश करने के बाद इसका यूज़ किया जाता है, कोई भी प्रॉब्लम अगर फेस पे देखी जाती है तब।
अगर बात की जाए इसको कहीं पर भी हमारे बॉडी में दांत, खुजली या फिर कोई भी एलर्जी रिएक्शन वगैरह होता है तो दोस्तों इसका नहाने के बाद में सुबह शाम के हिसाब से इसका यूज़ कर सकते हैं। इसका जो यूज़ करने का दोस्तों ये तरीका रहता है। बाकी दिन में तीन टाइम भी इसका यूज़ कर सकते हैं। वो पाँच साल से नीचे के बच्चे बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते और बाकी पाँच साल से ऊपर तक के बच्चे भी इसको बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर उससे नीचे का बच्चा अगर कोई भी यूज़ करते हैं तो अपने ज़रूर एक बार डॉक्टर से सलाह करके ही इसका यूज़ किया जाता है, वरना अन्यथा बिना डॉक्टर की सलाह अनुसार बच्चों में बिल्कुल भी इसका यूज़ नहीं किया जाता है। ये क्या है, इसका यूज़ करने का तरीका रहता है। इसके अगर दोस्तों साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए, अगर हमारी बॉडी पर कहीं पर भी साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं या हमारे बॉडी पर कहीं पर भी ये मिकामिनाजोल या इसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट्स पाए गए क्लोबेटासोल या फिर प्रोपोइनेट या मिकामिनाजोल नियोमाइसिन, तो ये क्या है कि हमारे बॉडी में कहीं पर भी एलर्जी रिएक्शन देखने को मिल सकते हैं। जैसे इससे बहुत ज़्यादा सब बहुत ज़्यादा इरिटेशन वगैरह देखने को मिल सकता है, रेडनेस और ज़्यादा हो सकती है, इससे बहुत ज़्यादा और भी सारी दिक्कतें क्रिएट हो सकती हैं अगर यह कहीं पर भी आपकी बॉडी पर यह सूट नहीं हो पाता तब। अब फेस में क्या, फेस में अगर आपको ये सूट नहीं हो पाता है, इसके रिएक्शन देखने को मिल सकते हैं। इसे लगाने के बाद धूप में बिल्कुल भी नहीं जाया जाता है और अगर फेस में अगर ये इसका रिएक्शन देखने को मिलता है तो चेहरा लाल पड़ सकता है, चेहरे पर जलन कर सकता है। इसके क्या है, ये कॉमनली कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर चेहरे पर या किसी बॉडी पर देखने को मिलते हैं इसके साइड इफेक्ट, तो एक बार ज़रूर डॉक्टर से सलाह ली जाती है और डॉक्टर से अपने एडवाइस करी जाती है, तुरंत इस Cream को बंद किया जाता है। इसके ये क्या है, कुछ कॉमनली साइड इफेक्ट रहते हैं। बाकी बात की जाए इसके प्रिकॉशन की, तो प्रिकॉशन इसके क्या रहते हैं, इसको किसी भी स्किन प्रोडक्ट के साथ यूज़ नहीं किया जाता है और फेस में या किसी भी बच्चे को या फिर कहीं पर भी ऐसे गुम चोट में यानी या दर्द वर्द के लिए बिल्कुल भी इसका यूज़ नहीं किया जाता है। बाकी इस Cream का क्या है, जो भी यूज़ करेंगे वो अपने डॉक्टर से सलाह करके इसका यूज़ करें, अन्यथा इसका बिना डॉक्टर की सलाह अनुसार बिल्कुल भी इसका यूज़ नहीं किया जा सकता है। Pandarm++ Cream आपको मार्केट में बड़ी आसानी से अवेलेबल भी हो जाएगा। इसको खरीदने के लिए कोई भी डॉक्टर की पर्ची की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन इस Cream का यूज़ करते हैं तो अपने ज़रूर एक बार डॉक्टर से सलाह करें, उसके बाद इसका यूज़ करें। Pandarm++ Cream के बारे में मैं आपको दोस्तों यहीं तक बताऊंगा। बाकी ये मेरी पूरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरी पूरी वीडियो देख करके इसको लाइक करिएगा, बाकी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। बाकी बात करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, thank you.